हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुनैरा और आप देख रहे हैं Kitchen with Zunaira. मैं आज आपके लिए green peas यानी कि हरे चने जो होते हैं उन्हें Olay भी कहते हैं, लेकर आई हूँ फ्राइड करने के तरीका कि जिसका से आप आराम से फ्राई करके उसको खा सकते हैं। ठीक है, चलते हैं हम अपनी recipe की तरफ। लेकिन इससे पहले आप सब लोगों से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें और जो बेल बेल आइकन आपको साइट में नज़र आ रहा है उसे ज़रूर क्लिक किया करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास बर वक्त पहुँचें। Olay या हरे चने चने को वॉश करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले पतीले में पानी भर लें। देखिए मैंने इतना पानी भरा है, ये एक पाव के करीब Olay हैं, सही है। मैंने इसे इसमें डाल के अच्छी तरह से इसी के अंदर मसल रही हूँ। छन्नी में वॉश करने में जो गंदगी होती है वो अलग नहीं होती, इसमें पत्ते वगैरह होते हैं मिक्स और जैसे डंडियाँ होती हैं ये सब अलग नहीं होता। अब देखें आप इसमें पानी में डाल दिया आपने, इसको इसी के अंदर वॉश किया, सारा कचरा जो होगा मिट्टी होगी वो नीचे बैठ जाएगी और फिर से आराम से यूँ उठा के आप आप छन्नी के अंदर ऐसे शिफ्ट कर दीजिए और फिर उसके ऊपर हल्का से एक एक दफ़ा पानी का छिड़काव आप डाल सकते हैं, जैसे ये सही है। इसी तरह से तमाम Olay आप वॉश करें। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे सूखने के लिए रखेंगे। जब ये थोड़ा सा सूख जाएगा फिर हम इसमें नमक वगैरह जो चीज़ इसमें मिलानी होगी वो हम उसी टाइम मिलाएंगे। ठीक है, Olay हमारे अच्छी तरह से सूख गए हैं। ये देखिए सिर्फ हल्का हल्के से इसमें जो सीलन है छिलकों में वही है, बाकी पानी वगैरह हमारा नहीं निकल रहा है। ये देखें बिल्कुल सूखी ज़मीन हो रही है। अब हम इसमें Olay शिफ्ट कर देंगे। Olay शिफ्ट होने के बाद इसमें अब हम क्या करेंगे, नमक डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमने नमक एक चम्मच लिया है। अब इसे हम अच्छी तरह से फैलाकर डाल देंगे। डालने के बाद इसे मिक्स करना है। ये नमक अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता तवे के ऊपर डालते जाएं। इसे थोड़ी सी देर के लिए फैला के छोड़ दें ताकि अंदर से जो अंदर का जो चना होता है वो अच्छी तरह से इसका भून जाए। हमने Olay हल्की आंच पे पकाने हैं।
अच्छी तरह से इसको फैला लीजिए। जब ये अच्छी तरह से फैल जाएंगे फिर आप इसकी थोड़ी सी तेज़ आंच करिएगा। अब हम इस टाइमिंग में इनको हमने पाँच मिनट के लिए डाल के छोड़ दिया था, क्योंकि ज़ाहिर से पता है जब हम सेटिंग कर रहे थे तो उस टाइमिंग में सेटिंग करने में आपके दो से चार मिनट निकल जाते, फिर दो मिनट के लिए आपने और एक्स्ट्रा छोड़ देना है। अब हम इसकी आंच थोड़ी तेज़ कर रहे हैं, ज़्यादा तेज़ नहीं कि आंच ऊपर के साइड पे आ जाए तवे पे, सिर्फ इतना रहे कि जहाँ तक आपके ये Olay हैं वहीं तक आपकी आंच रहे। दस से पंद्रह मिनट तक के आपने इसी तरह से इसको चलाते रहना है। बहुत जल्द मैं आपके लिए हरे चनों की सब्ज़ी भी लेकर आऊँगी, यानी ओलों के अंदर से जो चने निकलते हैं उसकी सब्ज़ी भी इंशाअल्लाह ताला मैं बहुत जल्दी आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। ये देखिए हमारे पकना शुरू हो चुके हैं, इनका छिलका हल्का हल्का सा फ्राई होना शुरू हो गया है और नीचे जो नमक है वो भी तेज़ कलर में आने लग गया है। अब इस टाइमिंग में आप चाहें तो आप थोड़ा हल्का चूल्हा कर दें, जैसे मैं करूँगी। ये देखिए हमारे यहाँ पर मैंने इसमें दस मिनट इसको इस तरह से फ्राई किया है, भुना है। इसका जो नमक था वो पूरा नीचे तरह नीचे उतर गया है। अच्छी तरह से ये फ्राई हो रहे हैं। अब अगर आपके साथ बीपी प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि नमकीन ज़ाहिर सी बात है कम खाते हैं बीपी वाले, तो आपको मसला है, तो फिर आप बस जो एक चम्मच मैंने आपको बताया था उतना ही डालिएगा। लेकिन अगर जैसे आपको बीपी प्रॉब्लम नहीं है और आप थोड़ा सा तेज़ नमक पसंद करते हैं तो आप चाहें तो इसके अंदर एक चम्मच या फिर थोड़ा सा यानी कि आधी मुट्ठी का हिसाब लगा लें। ये देखिए मैंने इस तरह से लिया है नमक और इसको मैं ऐसे शामिल कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं इसे मिक्स करके और फिर आपको दिखाती हूँ। Olay हमारे बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इन्हें उठा निकाल देंगे और इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। छन्नी से छान लें, ना छाने तो कोई मसला नहीं है। इसको हल्का सा ऐसे हिलाएंगे। हिलाने के बाद आप जब ऊपर ऊपर से Olay उठाएंगे तो फिर वैसे ही नमक नीचे चला जाएगा। ये देखिए हमने छन्नी में अपने ये Olay जो हमने फ्राई किए थे, भुने थे, वो हमने अलग कर दिए हैं। अब ये जितना भी नमक होगा वो नीचे छन जाएगा और आपके Olay अलग हो जाएंगे। कितने क्रिस्पी क्रिस्पी से इसके छिलके हो चुके हैं। ये देखिए नमक और जितने भी इसका वो है सामान सब अलग हो रहा है। ये देखें तवे के ऊपर सारा नमक छूट गया है। अब हम आराम से इसके ऊपर से उठा उठा के खाएंगे। हल्का हल्का सा नमक लगा हुआ है। बहुत मज़ेदार और क्रिस्पी से आपके Olay तैयार हैं। एंजॉय करें, अपनी फैमिली में बनाएं, अपनी फैमिली को खिलाएं। बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं, तो आप ज़रूर पकाइएगा।
क्रिस्पी मज़ेदार भुने हुए Olay या भुने हुए हरे चने।